गुरुदेव और Ma Gayatri के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए, गुरुदेव को साक्षी मानते हुए आज हम जानेंगे समस्त विद्याओं की भंडागार गायत्री महाशक्ति, gayatrimantra का तत्व ज्ञान। ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। गायत्री संसार के समस्त ज्ञान विज्ञान की आदि जननी है। वेदों को समस्त प्रकार की विद्याओं का भंडागार माना जाता है। वे वेद गायत्री की व्याख्या मात्र हैं। गायत्री को वेद माता कहा गया है। चारों वेद गायत्री के पुत्र हैं। ब्रह्मा जी ने अपने एक एक मुख से गायत्री के एक एक चरण की व्याख्या करके चार वेदों को प्रकट किया। ओम भूर्भुवः स्वः से ऋग्वेद, तत्सवितुर्वरेण्यम से यजुर्वेद, भर्गो देवस्य धीमहि से सामवेद और धियो यो नः प्रचोदयात् से अथर्ववेद की रचना हुई। इन वेदों से शास्त्र, दर्शन, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक, सूत्र, उपनिषद, पुराण, स्मृति आदि का निर्माण हुआ। इन्हीं ग्रंथों से शिल्प, वाणिज्य, शिक्षा, रसायन, वास्तु, संगीत आदि चौरासी कलाओं का आविष्कार हुआ। इस प्रकार गायत्री संसार के समस्त ज्ञान विज्ञान की जननी ठहरती हैं। जिस प्रकार बीज के भीतर वृक्ष तथा वीर्य के एक बूंद के भीतर पूरा मनुष्य सन्निहित होता है, उसी प्रकार गायत्री के चौबीस अक्षरों में संसार का समस्त ज्ञान विज्ञान भरा हुआ है। ये सब गायत्री का ही अर्थ विस्तार है। मंत्रों में शक्ति होती है। गायत्री के अक्षर शक्ति बीज कहलाते हैं। उनका शब्द गुंथन ऐसा होता है कि उनके विधिवत उच्चारण एवं प्रयोग से अदृश्य आकाश मंडल में शक्तिशाली विद्युत तरंगें उत्पन्न होती हैं और मनः शक्ति तरंगों द्वारा नाना प्रकार के आध्यात्मिक एवं सांसारिक प्रयोजन पूरे होते हैं। साधारणतः सभी विशिष्ट मंत्रों में यही बात होती है। उनके शब्दों में शक्ति तो होती है, पर उन शब्दों का कोई विशेष महत्वपूर्ण अर्थ नहीं होता। पर gayatrimantra में ये बात नहीं है। इसके एक एक अक्षर में अनेक प्रकार के ज्ञान विज्ञानों के रहस्यमय तत्व छिपे हुए हैं। तत्सवितुर्वरेण्यम आदि के स्थूल अर्थ तो सभी को मालूम है एवं पुस्तकों में भी प्रकाशित हुए हैं। ये अर्थ भी शिक्षाप्रद हैं, परंतु इनके अतिरिक्त चौंसठ कलाओं, छह शास्त्रों, छह दर्शनों एवं चौरासी विद्याओं के रहस्य प्रकाशित करने वाले अर्थ भी गायत्री के हैं। उन अर्थों का भेद कोई कोई अधिकारी पुरुष ही जानते हैं। वे ना तो छपे हुए हैं और ना सबके लिए प्रकट हैं।
इन 24 अक्षरों में आयुर्वेद का शास्त्र भरा हुआ है। ऐसी ऐसी दिव्य औषधियों और रसायनों के बनाने की विधियां इन अक्षरों में संकेत रूप में मौजूद हैं, जिनके द्वारा मनुष्य असाध्य रोगों से निवृत्त हो सकता है, अजर अमर तक बन सकता है। इन 24 अक्षरों में सोना बनाने की विद्या का संकेत है। इन अक्षरों में अनेकों प्रकार के आग्नेयास्त्र, वरुणास्त्र, नारायणास्त्र, पशुपतास्त्र, ब्रह्मास्त्र आदि हथियार बनाने के विधान मौजूद हैं। रिद्धि सिद्धियों को प्राप्त करने, लोक लोकांतरों के प्राणियों से संबंध स्थापित करने, ग्रहों की गतिविधि तथा प्रभाव को जानने, अतीत तथा भविष्य से परिचित होने, अदृश्य एवं अविज्ञात तत्वों को हस्तामलकवत देखने आदि अनेक प्रकार के विज्ञान मौजूद हैं, जिनकी थोड़ी सी भी जानकारी यदि मनुष्य प्राप्त कर ले तो वह भूलोक में रहते हुए भी देवताओं के समान दिव्य शक्तियों से सुसंपन्न बन सकता है। प्राचीन काल में ऐसी अनेक विद्याएं हमारे पूर्वजों को मालूम थीं जो आज लुप्त प्राय हो गई हैं, हम भूल गए हैं। उन विद्याओं के कारण हम एक समय जगतगुरु, चक्रवर्ती शासक एवं स्वर्ग संपदाओं के स्वामी बने हुए थे। आज हम उनसे वंचित होकर दीनहीन बने हुए हैं। आवश्यकता इस बात की है कि गायत्री महामंत्र में सन्निहित उन लुप्त प्राय महाविद्याओं को खोज निकाला जाए जो हमें फिर से स्वर्ग संपदाओं का स्वामी बना सके। ये विषय सर्वसाधारण का नहीं है, हर एक का इस क्षेत्र में प्रवेश भी नहीं है। अधिकारी सत्पात्र ही इस क्षेत्र में कुछ अनुसंधान कर सकते हैं और उपलब्ध प्रतिफलों से जन सामान्य को लाभान्वित करा सकते हैं। गायत्री के दोनों ही प्रयोग हैं, वह योग भी है और तंत्र भी। उससे आत्मदर्शन और ब्रह्म प्राप्ति भी होती है तथा सांसारिक उपार्जन संहार भी। गायत्री योग दक्षिण मार्ग है, उस मार्ग से हमारे आत्म कल्याण का उद्देश्य पूरा होता है। दक्षिण मार्ग का आधार ये है कि विश्वव्यापी ईश्वरीय शक्तियों को आध्यात्मिक चुंबकत्व से खींचकर अपने में धारण किया जाए, सतोगुण को बढ़ाया जाए और अंतर्जगत में अवस्थित पंचकोश, सप्त प्राण, चेतना, चतुष्टय, षटचक्र एवं अनेक उपचक्रों, मातृकाओं, ग्रंथियों, भ्रमरों, कमलों, उपत्तिकाओं को जागृत करके आनंददायी अलौकिक शक्तियों का आविर्भाव किया जाए, उनको जगाया जाए।
गायत्री तंत्र वाम मार्ग है, उससे सांसारिक वस्तुएं प्राप्त की जा सकती हैं और किसी का नाश भी किया जा सकता है। वाम मार्ग का आधार ये है कि दूसरे प्राणियों के शरीरों में निवास करने वाली शक्ति को इधर से उधर हस्तांतरित करके एक जगह विशेष मात्रा में शक्ति संचित कर ली जाए और उस शक्ति का मनमाना उपयोग किया जाए। तंत्र का विषय गोपनीय है, इसलिए गायत्री तंत्र के ग्रंथों में ऐसी अनेकों साधनाएं प्राप्त होती हैं जिनमें धन, संतान, स्त्री, यश, आरोग्य, पद प्राप्ति, रोग निवारण, शत्रुनाश, पापनाश, वशीकरण आदि लाभों का वर्णन है और संकेत रूप से उन साधनाओं का एक अंश बताया गया है। परंतु ये भली प्रकार स्मरण रखना चाहिए कि इन संक्षिप्त संकेतों के पीछे एक भारी कर्मकांड एवं विधि विधान है। वह पुस्तकों में नहीं वरन अनुभवी साधना संपन्न व्यक्तियों से प्राप्त होता है, जिन्हें सद्गुरु कहते हैं। ओमकार को ब्रह्म कहा गया है। वह परमात्मा का स्वयं सिद्ध नाम है। योग विद्या के आचार्य समाधि अवस्था में पहुंचकर जब ब्रह्म का साक्षात्कार करते हैं तो उन्हें प्रकृति के उच्च अंतराल में ध्वनि होती हुई प्रतीत होती है। जैसे घड़ियाल पर चोट मार देने से वह बहुत देर तक झनझनाती रहती है, इसी प्रकार बार बार एक ही कंपन उन्हें सुनाई देते हैं। वह नाद ओम ध्वनि से मिलता जुलता होता है। उसे ही ऋषियों ने ईश्वर का स्वयं सिद्ध नाम बताया है और उसे शब्द कहा। इस शब्द ब्रह्म से रूप बनता है। इस शब्द के कंपन सीधे चलकर दाहिनी ओर मुड़ जाते हैं। शब्द अपने केंद्रों की धुरी पर भी घूमता है। इस प्रकार वह चारों तरफ घूमता रहता है। इस भ्रमण कंपन गति और मोड़ के आधार पर स्वस्तिक बनता है। वह स्वस्तिक ओमकार का रूप है। gayatrimantra में सबसे पहले ओम को इसलिए नियोजित किया गया है कि इस शक्ति की धारा को इस पुल पर चढ़कर पार किया जा सके। ओम जिन अर्थों का बोधक है उन अर्थों की, गुणों की, आदर्शों की स्फुरणा साधक की अंतर्भूमि में होती है। फलस्वरूप आध्यात्मिक साधना का मार्ग सुगम हो जाता है। ओम की शिक्षाएं यदि साधक के मन पर जम जाएं तो उसका कल्याण होने में देर नहीं लगती। ओम शब्द ब्रह्म है। गायत्री ब्रह्म की ही महाशक्ति है। नाद, बिंदु और कला की त्रिपुटी प्रणव में सन्निहित है।
त्रिपदा गायत्री के तीन चरणों में उस त्रिपुटी का जब सम्मिलन होता है तो अपार आनंद की अनुभूति होती है। दक्षिण मार्गी और वाम मार्गी अपने अपने ढंग से इन आनंदों का आस्वादन करते हैं। गायत्री में ओमकार के पश्चात भू, भुवः, स्वः इन तीन व्यातियां आती हैं। इन तीनों व्यातियों का त्रिक अनेकार्थ बोधक है। वे अनेकों भावनाओं का, अनेकों दिशाओं का संकेत करती हैं, अनेकों की ओर हमारा ध्यान आकर्षित करती हैं। ब्रह्मा, विष्णु, महेश इन तीन उत्पादक, पोषक, संहारक शक्तियों का नाम भू, भुवः, स्वः है। सत, रज, तम इन तीनों गुणों को भी त्रिविध गायत्री कहा गया है। भू को ब्रह्मा, भुवा को प्रकृति और स्वः को जीव भी कहा जाता है। अग्नि, वायु और सूर्य इन प्रधान देवताओं का प्रतिनिधित्व तीन व्याधियां करती हैं। तीनों लोकों का भी इनमें संकेत है। इस प्रकार के अनेकों संकेत व्याधियों के त्रिक में भरे हुए हैं। ये तीन व्याधियां जिन तीन क्षेत्रों पर प्रकाश डालती हैं, वे तीनों ही अत्यंत विचारणीय एवं ग्रहणीय हैं। ईश्वर, जीव, प्रकृति के गुंथन की गुत्थी को व्याधियां ही सुलझाती हैं। भूलोक, भुवलोक और स्वलोक यद्यपि लोक विशेष भी हैं, पर आध्यात्म प्रयोजनों में भू स्थूल शरीर के लिए, भुवः सूक्ष्म शरीर के लिए और स्वः कारण शरीर के लिए प्रयुक्त होता है। बाह्य जगत और अंतर जगत के तीनों लोकों में ओमकार अर्थात परमेश्वर संव्याप्त है। व्याधियों में इसी तथ्य का प्रतिपादन है। इसमें विशाल विश्व को विराट ब्रह्म के रूप में देखने की वही मान्यता है जिसे भगवान ने अर्जुन को अपना विराट रूप दिखाते हुए हृदय में धारण कराया था। ओम व्याधियों का समन्वित शीर्ष भाग इसी अर्थ और इसी प्रकाश को प्रकट करता है। तो ये है समस्त विद्याओं की भंडागार गायत्री महाशक्ति और उसका तत्व ज्ञान। तो अगर।